प्रिय दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में बरसात की प्रसिद्ध कहावत की जानकारी अर्थ सहित दी जा रही है। आवत आदर न कियो जात न दीनो हस्त, आवत आदर न कियो जात न दीनो हस्त, ये दो पछतात हैं पाहुन यो गृहस्थ, ये दो पछतात हैं पाहुन यो गृहस्थ। महाकवि घाघ जी कहते हैं, यदि आर्द्रा नक्षत्र ने आते ही वर्षा न किया और हस्त ने जाते जाते जल न बरसा दिया तो किसान को वैसे ही पछताना होता है जैसे किसी पाहुन के आने पर उसका आदर न हो और जाते जाते उसके हाथ पर कुछ न धरा गया हो तो वह पछताता ही रहता है। उत्तर चमकै बिजुरी पूरब बहती बाव, उत्तर चमकै बिजुरी पूरब बहती बाव, घाघ कहें सुन bhaddari बरधा भीतर लाओ, घाघ कहें सुन bhaddari बरधा भीतर लाओ। जब उत्तर की दिशा में बिजली चमकती हो और पूरब की वायु बहती हो तो घाघ कवि कहते हैं कि हे bhaddari सुन, बैल को घर के अंदर ला, वर्षा अवश्य होगी। कहने का तात्पर्य है कि पशुओं को घर के अंदर ला के बांध दो, बरसात निकट है। औवा बौआ बहै बतास, औवा बौआ बहै बतास, तब होवे बरखा के आस, तब होवे बरखा के आस। महाकवि घाघ जी कहते हैं, जब वर्षा ऋतु में औवा बौवा अर्थात कभी इधर और कभी उधर, कभी तेज कभी मंद, अनिश्चित हवा चलने लगे, अनिश्चित हवा चलने लगे तो समझोगे कि पानी अवश्य ही बरसेगा। खन पुरवैया खन पछियाव, खन पुरवैया खन पछियाव, खन खन बहै बबूरा बाय, खन पुरवैया खन पछियाव, खन खन बहै बबूरा बाय, जो बादर बादर में जाए, जो बादर बादर में जाए, घाघ कहें जल कहाँ समाए, घाघ कहें जल कहाँ समाए।
महाकवि घाघ का कहना है, जब क्षण में पुरवा, क्षण में पछुआ हवा चले और क्षण क्षण में बवंडर उठाकर चले और जब बादल में बादल समाये या जाकर मिल जाते हों तो समझोगे, समझो कि ऐसी अपार वर्षा का जल कहाँ समाएगा, अर्थात वर्षा अधिक होगी। करिया बादल जीव डरवावे, करिया बादल जीव डरवावे, धवरे बदरे पानी आवे। करिया बादल जीव डरवावे, धवरे बदरे पानी आवे। महाकवि घाघ जी कहते हैं, काला बादल केवल हृदय को डराता है और उससे पानी नहीं बरसता। पानी तो धवल बादलों से ही आता है, अर्थात बरसता है। पानी जो है धवल बादलों से ही आता है, अर्थात बारिश होती है, अच्छी बारिश होती है। इस वीडियो में बरसात की कहावत के लिए इतना ही। इसके बाद पार्ट थ्री कल हम आपको बताएंगे बरसात की कहावत। आज इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ हमारी यह वीडियो समाप्त होती है। अगर हमारी यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें।